बजट के बाद सोने व चांदी की कीमतों में लगातार दूसरे दिन गिरावट का दौर जारी। आज भी सोना व चांदी हुआ भयंकर सस्ता। सोना व चांदी खरीदने वालों की बल्ले बल्ले। यदि आप भी सस्ता सोना खरीदने का इंतजार कर रहे थे तो आपके लिए सुनहरा अवसर है। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का सोना चांदी के भाव लाइव की एक और नई वीडियो में। दोस्तों, जिन माताओं और बहनों को सस्ता सोना खरीदना है उनके लिए अच्छा मौका है, क्योंकि सोने व चांदी के दामों में जोरदार गिरावट आई है। देखा जाए तो सोने के जानकार बता रहे हैं लगभग छह महीने के बाद सोना इतना सस्ता हुआ है और चांदी के दामों में भी शानदार गिरावट आई है। चलिए जान लेते हैं आज 18 कैरेट, 22 कैरेट और 24 कैरेट के हिसाब से सोने के ताज़ा भाव क्या है। साथ ही आपको बताएंगे आज एक किलो चांदी का ताज़ा भाव क्या है। उससे पहले रोजाना सोने व चांदी के ताज़ा भाव पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को एक प्यारा सा लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। चलिए पहले जान लेते हैं आज चांदी के क्या भाव है। दोस्तों, देखा जाए तो चांदी के दाम सत्तानवे हजार रुपये जाने के बाद अब लगातार चांदी में गिरावट आ रही है। और यदि आप भी सस्ती चांदी खरीदने का इंतजार कर रहे थे या आपको सस्ती चांदी में निवेश करना है तो आपके लिए सुनहरा अवसर है, क्योंकि आज एक ग्राम चांदी का भाव चौरासी रुपये छियासी पैसे है, आठ ग्राम चांदी का भाव छह सौ अठहत्तर रुपये नवासी पैसे है, दस ग्राम चांदी का भाव आठ सौ अड़तालीस रुपये दो पैसे है, सौ ग्राम चांदी का भाव आठ हजार चार सौ छियासी रुपये है। वहीं एक किलो चांदी का भाव चौरासी हजार आठ सौ बासठ रुपये है। आज लगातार दूसरे दिन चांदी में जोरदार गिरावट आई है, क्योंकि दो दिनों में एक किलो में चार हजार एक सौ इक्कीस रुपये चांदी सस्ती हुई है। वहीं आपके पास चांदी खरीदने का शानदार मौका है। बजट में आयात शुल्क घटते ही सोना भी सस्ता हुआ है। वहीं सोने चांदी के जानकारों का कहना है अभी सोना लगभग बारह हजार रुपये तक सस्ता हो सकता है और चांदी में पंद्रह हजार रुपये तक की गिरावट आ सकती है। तो दोस्तों, क्या आप भी चाहते हैं सोना और सस्ता हो? कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और कितना सस्ता हो जिससे आम जनता सोना चांदी खरीद पाए। चलिए अब जान लेते हैं आज 18 कैरेट सोने का ताज़ा भाव क्या है। आज 18 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव पाँच हजार छह सौ एक रुपये है और 10 ग्राम सोने का भाव छप्पन हजार दस रुपये है। चलिए अब जान लेते हैं आज 22 कैरेट के हिसाब से सोने के ताज़ा भाव क्या है। आज 22 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव छह हजार सात सौ उनचास रुपये है, आठ ग्राम सोने का भाव तिरपन हजार नौ सौ बानवे रुपये है, दस ग्राम सोने का भाव सड़सठ हजार चार सौ नब्बे रुपये है। वहीं सौ ग्राम सोने का भाव छह लाख चौहत्तर हजार नौ सौ रुपये है। बजट के बाद अब सोने में जोरदार गिरावट आई, क्योंकि कल 10 ग्राम सोने में तीन हजार पाँच सौ पचास रुपये सोना सस्ता हुआ था और आज लगातार दूसरे दिन 10 ग्राम सोने में 501 रुपये की शानदार गिरावट आई है। वहीं आगे भी सोना और सस्ता होगा। चलिए अब जान लेते हैं आज 24 कैरेट सोने के ताज़ा भाव क्या है। आज 24 कैरेट के हिसाब से एक ग्राम सोने का भाव छह हजार नौ सौ पंद्रह रुपये है, आठ ग्राम सोने का भाव पचपन हजार तीन सौ बीस रुपये है। वहीं 10 ग्राम सोने का भाव उनहत्तर हजार एक सौ पचास रुपये है और 100 ग्राम सोने का भाव छह लाख इक्यानवे हजार पाँच सौ रुपये है।
चलिए अब जान लेते हैं आज कुछ प्रमुख शहरों में सोने के ताज़ा दाम क्या है। आज चेन्नई में एक तोला सोने का भाव अड़सठ हजार तीन सौ चालीस रुपये से लेकर बहत्तर हजार पाँच सौ साठ रुपये है। आज कोलकाता में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार सात सौ नब्बे रुपये से लेकर बहत्तर हजार नौ सौ साठ रुपये है। आज गुरुग्राम में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ चालीस रुपये से लेकर बहत्तर हजार एक सौ दस रुपये है। लखनऊ में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ चालीस रुपये से लेकर बहत्तर हजार एक सौ दस रुपये है। बेंगलुरु में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार सात सौ नब्बे रुपये से लेकर बहत्तर हजार नौ सौ साठ रुपये है। जयपुर में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार नौ सौ चालीस रुपये से लेकर बहत्तर हजार एक सौ दस रुपये है। पटना में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार आठ सौ चालीस रुपये से लेकर बहत्तर हजार दस रुपये है। भुवनेश्वर में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार सात सौ अस्सी रुपये से लेकर बहत्तर हजार नौ सौ साठ रुपये है। हैदराबाद में एक तोला सोने का भाव सड़सठ हजार सात सौ नब्बे रुपये से लेकर इकहत्तर हजार नौ सौ साठ रुपये है। तो दोस्तों, उम्मीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आया होगा। एक प्यारा सा लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। धन्यवाद।